नमस्ते friends, Mrs homemaker with new ideas में आपका स्वागत है। आज मैं आपको dry fruits के laddo या फिर बोलिए methi के laddo या फिर बोलिए Gond के laddo बताने जा रही हूँ। सर्दियों के मौसम में आप इस प्रकार के laddo बनाकर ज़रूर खाएँ ताकि आपकी immunity बूस्ट हो। साथ ही साथ ये हर दर्द से छुटकारा मिलेगा क्योंकि हमने जो सामान इस्तेमाल किया है वो प्राकृतिक रूप से बहुत ही फ़ायदेमंद होते हैं। हमारे पूरे शरीर के लिए, चाहे वो हड्डी हो, दिमाग हो या सर्द लहरें हो, सर्दी खांसी हो या मौसमी बीमारियों से लड़ने में लाभकारी होते हैं। साथ ही साथ ये डाइजेशन के लिए भी बहुत अच्छे होते हैं। तो हम चलिए देखते हैं इसे कैसे बनाते हैं। सबसे पहले हम methi दाना लेंगे। ये methi दाना करीब 100 ग्राम है, इसे साफ़ कर लेंगे। अब इसे मिक्सर जार में डालकर दरदरा पीस लेंगे। ध्यान रखें हमें इसे फाइन पाउडर नहीं तैयार करना है। अब इस दरदरे पाउडर को एक बाउल में डाल देते हैं। बाउल में डालने के बाद थोड़ा थोड़ा दूध डालकर मिक्स करते जाएँगे। दूध हमें नॉर्मल टेम्परेचर पर लेना है, यानी ना गर्म लेना है ना ही फ्रिज का लेना है। जैसे जैसे दूध डाल रहे हैं फ्रेंड्स, देखिए methi दाना इसे एब्जॉर्ब कर रहा है। ये प्रोसेस करना बहुत ज़रूरी है क्योंकि इससे methi दाना का कसापन थोड़ा कम हो जाता है। जब ये अच्छी तरह घुल जाए तब कुछ सेकंड रुककर देखेंगे क्या और एब्जॉर्ब methi दाना कर रहा है कि नहीं। आठ दस सेकेंड हो गए। देखिए फ्रेंड्स, methi दाना ने दूध एब्जॉर्ब पूरा कर लिया है। तो हम थोड़ा सा और दूध ऐड करेंगे। इस तरह थोड़ा दूध ऐड करने के बाद देखिए पूरा methi दाना अच्छी तरह गीला हो गया है। अब इसे हम साइड में रख देते हैं। ये मैंने सूखी गिरी ली है, इसे आप पीसेस में कट करके मिक्सर जार में रुक रुक कर पाउडर बना सकते हैं या फिर आप मार्केट से 150 से 200 ग्राम डेजिग्नेटेड कोकोनट पाउडर ले सकते हैं। मैं इसे ग्रेट करूँगी। ग्रेट करने के बाद ये मोटे टुकड़े बच गए हैं, इसे भी मिक्सर जार में पाउडर बना लूँगी। अब इसे साइड में रख देते हैं। अब मैंने ये सूखी खजूर ली है जिसे छुआड़े के नाम से हम जानते हैं। इसे अब हम किसी भारी चीज़ से क्रश कर लेंगे। क्रश करने से बीज आसानी से निकल जाते हैं। इसी तरह हम सारे छुआड़े को बीज से अलग कर लेंगे। अब इसे हम मिक्सर जार में डाल देते हैं और दरदरा पीस लेते हैं। ये फाइन पाउडर नहीं होंगे। स्टार्टिंग में मिक्सर जार में चलाने में थोड़ी दिक्कत आती है, लेकिन बाद में अच्छी तरह से दरदरा पाउडर बन जाता है। अब इसे हम साइड में रखकर आगे का प्रोसेस करते हैं।
गैस ऑन करके एक पैन चढ़ा लेंगे, जहाँ तक हो सके मोटे तले का बर्तन लें। जब पैन गर्म हो जाए तो अब फ्लेम को लो कर देंगे। बर्तन को भी बहुत ज़्यादा गर्म नहीं करना है, वरना हमारे dry fruits तुरंत जल जाएँगे। अब इसमें हम खरबूजे के बीज डालेंगे और लो फ्लेम पे ड्राई रोस्ट करेंगे। हमें सभी dry fruits को लो फ्लेम पे ही धीरे धीरे भुनना है ताकि उनकी नमी चली जाए। आप चाहे तो घी डालकर भी रोस्ट कर सकते हैं। अब इसे भूनकर साइड में रख देते हैं। इसे हमें एक अलग बर्तन में रखना है। अब इसी पैन में बिना घी के लो फ्लेम पर हम नारियल को भूनेंगे। नारियल को लाइट पिंक होने तक या लाइट ब्राउन होने तक भूनना है। डार्क ब्राउन या बहुत ज़्यादा नहीं भूनना है, केवल थोड़ी नमी निकल जाए उतना ही हमें भूनना है। अब इसे भी हम एक अलग बड़े बर्तन में निकाल लेते हैं। आप नारियल कम या ज़्यादा अपने इच्छा अनुसार इस्तेमाल कर सकते हैं। अब इसी पैन में हम बिना घी के लो फ्लेम पर हम छुआड़े के पाउडर को हल्का भूनते जाएँगे। अब इसे ग्रेट के हुए नारियल वाले बर्तन में डाल देंगे। अब इसी पैन में हम दो से तीन बड़े चम्मच घी ऐड कर देंगे और फ्लेम को लो ही रखेंगे। सारे dry fruits सब हमने 100-100 ग्राम लिए हैं। इसे हम अच्छी तरह भूनेंगे ताकि इसकी नमी चल जाए। भूनने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है क्योंकि हमारे ड्राई फ्रूट सूखे हुए होते हैं। ज़्यादा नहीं सेकना है, बस थोड़ी सी नमी ख़त्म हो जाए और हल्का रोस्ट हो जाए, बस उतना ही सेकना है। अब इसे एक साथ एक बर्तन में रख लेते हैं। अब इसी बचे हुए घी में हम लो फ्लेम पर मखाना को रोस्ट कर लेते हैं। सौ ग्राम मखाना है। क्रंच के साथ ये टूटे तो समझ जाइए कि आपके मखाने अच्छी तरह रोस्ट हो गए हैं। अब इसे भी हम एक बर्तन में साइड में रख देते हैं। अब इसमें हम तीन से चार बड़े चम्मच घी डालेंगे और पिघलने देंगे। मैंने सौ ग्राम Gond लिया है। ये मीडियम साइज़ के Gond है। मार्केट में महीन Gond भी आते हैं। Gond को डालते ही साथ लो फ्लेम पे आप लगातार चलाते हुए भूनें। ये जब भून जाएँगे तो क्रंच के साथ टूटेंगे तो यानी हमारा Gond कच्चा नहीं है, हो गया है। इस तरह से हम सारे Gond को भून लेंगे और अलग बर्तन में रख देंगे। Gond घी बहुत सोखता है, इसलिए इसे हम लास्ट में करेंगे।
देखिए इस तरह से आवाज़ करते हैं, यानी ये पक चुके हैं। बस यही स्टेज है इसे निकालने का। अब इसे आप निकाल दें।
इसे हमने अलग बर्तन में निकाला था। अब इसे कटोरी या मैशर की सहायता से अच्छी तरह क्रश कर देंगे। इसी तरह मखाने को भी हम हाथों से क्रश कर लेंगे या फिर मैशर से क्रश कर लेंगे। अगर आपको पाउडर बनाना है तो मिक्सर जार में आप पाउडर भी बना सकते हैं। आप साइड में रख देते हैं। अब पैन में दो बड़े चम्मच घी डालेंगे और 300 ग्राम आटा को हम रोस्ट करेंगे। जब हल्का गुलाबी हो जाए तब इसमें हम 100 ग्राम Posta da ऐड करेंगे। ये बहुत छोटे दाने होते हैं तो आटा में अच्छी तरह भून जाएँगे। आप चाहे तो इस समय Chironji भी डाल सकते हैं।
इस तरह जब आटा भून जाए हल्का गुलाबी, तब हम फिर दो बड़े चम्मच घी डालेंगे और हल्का हल्का भूनते रहेंगे। आटा के बदले आप सिंघाड़े का आटा भी इस्तेमाल कर सकते हैं, तब आप उपवास वगैरह में खा सकते हैं। सिंघाड़े का आटा लेडीज़ों के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। हमने शुरू में केवल दो चम्मच घी डाला था, अब हम उसमें दो से तीन बड़े चम्मच घी बाद में और ऐड करेंगे और इसे भूनते जाएँगे। आटे को भूनना अच्छी तरह बहुत ज़रूरी है और सभी चीज़ें हमें लो फ्लेम पर ही भूनना है। इसे भूनने में थोड़ा टाइम लगेगा, लेकिन कच्चा ना रहे, ये ध्यान रहे। हमारे आटे अच्छी तरह ब्राउन हो गए हैं, अब इसे क्रश किए हुए Gond के बर्तन में डाल देते हैं। जब तक ये सब सामग्री हम भून रहे थे फ्रेंड्स, हमारी दूध में भिगोई हुई methi अच्छी तरह फूल चुकी है। देखिए, अब हम एक पैन में तीन बड़े चम्मच घी डालेंगे और लो फ्लेम पर methi को इसमें डाल देंगे। अब इस methi को अच्छा ब्राउन होने तक हमें भूनना है। इसमें बहुत ही मॉइस्चर है। इस तरह से घी में भूनने से एक एक दाना अलग हो जाएगा। भूनते हुए अगर घी कम हो जाए तो हम घी और थोड़ा ऐड कर लेंगे। methi बहुत ही एक immunity booster का काम करता है फ्रेंड्स। ये एंटी फ्लामेंट्री एंटीऑक्सीडेंट है। साथ ही साथ इसमें iron, calcium, fibre, magnesium, protein, manganese, zinc, fatty acid, vitamin C भी बहुत हैं। ये आर्थराइटिस में बहुत ही फ़ायदे देता है और साथ ही साथ कमर दर्द और जोड़ों के दर्द के लिए भी बहुत फ़ायदेमंद है। जब तक methi भून रही है फ्रेंड्स, हमने जो dry fruits रोस्ट करके रखे थे उसे हम मिक्सर जार में डालकर क्रश कर लेंगे या फिर पाउडर बना लेंगे, वो आप अपनी पसंद अनुसार करिएगा। ये भुनने में घी थोड़ा ज़्यादा लगता है तो अभी थोड़ा घी कम हो गया है तो फिर मैं एक चम्मच और घी ऐड करूँगी और इसे अच्छे तरह ब्राउन होने तक भुनूँगी। बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है फ्रेंड्स। अब दाने में से घी भी सेपरेट हो चुका है, यानी ये अच्छी तरह भून चुका है। गैस की फ्लेम को अब बंद कर देते हैं। जब तक ये ठंडा हो रहा है, हम दूसरा काम कर लेते हैं। जिस बर्तन में हम क्रश किया हुआ Gond और आटा रखा था, उसी बर्तन में हम सारे dry fruits जिसको हमने रोस्ट किया था, क्रश करके डाल देंगे। आप अगर पाउडर बनाकर यूज़ करना चाहें तो उस तरह भी यूज़ कर सकते हैं। अब इसे अच्छी तरह हम मिक्स कर लेंगे। अच्छी तरह मिक्स करना बहुत ज़रूरी है। methi हमारी अच्छी तरह ठंडे हो गए। अब हम मिक्सर जार में इसे डालकर ग्राइंड कर लेंगे और फाइन पेस्ट बना लेंगे। जब ये पेस्ट बन जाए तो हम सारे मिक्स dry fruits वाले बर्तन में इसे डाल देंगे और अच्छी तरह मिक्स करेंगे। मिक्स करना बहुत ज़रूरी है अच्छी तरह फ्रेंड्स, नहीं तो चम्मच से मिक्स करने के बाद मैंने हाथों से भी इसे अच्छी तरह मिक्स कर दिया था ताकि जो बड़े पार्ट्स हो उसे हम हाथों से क्रश कर लें। अब इसे हम साइड में रख देते हैं। अब गुड़ की पाक की तैयारी करते हैं। मैंने खजूर का गुड़ लिया है, करीब 700 ग्राम है। मीठा आप अपने स्वाद अनुसार लीजिएगा। आप खजूर गुड़ के अलावा कोई और गुड़ भी इस्तेमाल कर सकते हैं।
अब गैस पर एक पैन चढ़ाते हैं और फ्लेम को लो कर देते हैं। इसमें एक चम्मच घी डालेंगे और किसी तरह का कोई पानी इस्तेमाल नहीं करेंगे। गुड़ को बहुत ही छोटे छोटे टुकड़ों में हमें तोड़ लेना है या क्रश कर लेना है ताकि गुड़ जल्दी पिघल जाए। जब गुड़ हल्का पिघल जाए, अब इसमें हम 25 से 30 ग्राम सॉल्ट पाउडर, एक चम्मच काली मिर्च का पाउडर और आधा छोटा चम्मच इलायची पाउडर डाला है। अब इसे अच्छी तरह मिक्स करें। हमें गुड़ को ज़्यादा पकाना नहीं है। देखिए, गुड़ पूरी तरह पिघल चुका है, बस थोड़ी बहुत गांठें बची है। अब हम गैस की फ्लेम को बंद कर देते हैं। पैन की गर्मी से ही गुड़ पूरी तरह पिघल जाएँगे। गुड़ पूरी तरह पिघल चुका है। हमें ध्यान रखना है, हमें कोई चाशनी नहीं बनानी है, बस गुड़ को पिघलाना है। अब जिस बर्तन में हमने सारे मिश्रण रखे थे, उसमें गुड़ को डाल देंगे और मिक्स करेंगे। हाथों को भूल से भी ना लगाएँ। जब मिश्रण थोड़े ठंडे हो जाए, तब उसे हमें हाथों से मिक्स करना है। अगर आपको सूखी पंजीरी पसंद है तो इस स्टेज में आप एयर टाइट कंटेनर में स्टोर करके रख सकते हैं और डेली एक से दो चम्मच ले सकते हैं। लेकिन मैं लड्डू तैयार करूँगी तो हाथों में थोड़ा घी लगा लें और इस तरह से जब हल्के गर्म हो मिश्रण तभी लड्डू तैयार करें। बाद में ठंडे होने के बाद लड्डू तैयार करने में दिक्कत आती है।
मुझे मीठा थोड़ा कम लग रहा था फ्रेंड्स, तो फिर से मैंने थोड़ा सा यानी सौ से डेढ़ सौ ग्राम गुड़ फिर से पका लिया है और उसे हम इस मिश्रण में ऐड कर दे रहे हैं। अब इसे हम अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे। अगर आप कम मीठा पसंद करते हैं तो आपको ऐड करने की ज़रूरत नहीं है। अब इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं। जैसे कि फ्रेंड्स मैंने कहा कि अगर आप लड्डू नहीं तैयार करना चाहते हैं तो आप इसी तरह एयर टाइट कंटेनर में स्टोर कर सकते हैं। और ज़्यादा दिन के लिए बना रहे हैं तो एयर टाइट कंटेनर को आप फ्रिज में भी स्टोर कर सकते हैं और पूरे ठंडे इस पंजीरी का लुत्फ़ उठा सकते हैं। ये अच्छी तरह मिक्स हो चुका है। अब इसे हम हाथों से मिक्स करेंगे ताकि एक सार हो जाए।
अगर आप इस तरह की सूखी पंजीरी रखना चाहते हैं तो फ्रेंड्स हो सके तो खजूर गुड़ का इस्तेमाल करें अगर आपके मार्केट में अवेलेबल है तो, वरना आप लड्डू बनाना चाहें तब इस तरह के गुड़ इस्तेमाल करें। इस तरह के गुड़ में स्टिकनेस ज़्यादा होती है जिससे लड्डू अच्छी तरह बनते हैं। अगर आप रोज़ाना एक लड्डू खाएंगे तो आपकी immunity यानी रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ेगी। Dry fruits के लड्डू खाने से शरीर के कई हिस्सों का दर्द भी ठीक हो जाता है और जोड़ों के दर्द में भी काफ़ी आराम मिलता है। लड्डू बनाने के लिए आप अपने पसंद अनुसार कई सारे dry fruits इस्तेमाल कर सकते हैं।
इसलिए ठंड को सेहत बनाने वाला मौसम कहते हैं। सर्दी के समय में इस तरह के dry fruits laddo बनाए जाते हैं, जो आपको बहुत ही फ़ायदा पहुंचाता है। बस कुछ बातों का ख्याल रखें कि गुड़ का पाक बनाते समय मात्रा कम नहीं होनी चाहिए। अगर मात्रा कम हो जाए तो दोबारा आप गुड़ का पाक बनाकर डाल सकते हैं। और दूसरी बात, घी का इस्तेमाल कम ना करें, वरना लड्डू को बांधने में दिक्कत आएगी। इस तरह के लड्डू यानी ये सभी चीज़ें बहुत लाभकारी है हमारे शरीर के लिए फ्रेंड्स। ये हमारी immunity को बूस्ट करती है, इसलिए हमें ज़रूर इस्तेमाल करना चाहिए। मैंने सूखी पंजीरी और लड्डू दोनों तरीके के बनाए हैं, जिन्हें जैसा पसंद हो वैसा वो खाएंगे। रोज़ाना एक लड्डू लें या सूखी पंजीरी दो चम्मच लें, सुबह भी खा सकते हैं और रात में दूध के साथ भी ले सकते हैं। आशा करती हूँ फ्रेंड्स आपको ये वीडियो पसंद आएगा। अगर वीडियो पसंद आए तो इस recipe को ज़रूर बनाइएगा और फैमिली फ्रेंड्स में भी शेयर करिएगा तथा मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करिएगा। फिर मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में कुछ और आइडियाज़ के साथ। तब तक के लिए स्वस्थ रहिए, धन्यवाद।